नमस्कार मित्रो आजे ओगनेश मी ओगस्ट एडले एक साहित्यकार के एक सर्जक ने आपणे जो पोखवावाई तो सहज रीते आपणे आद्रिनिय श्री पदमश्री शिताउशु भाई यश्रस्चंद्र महितानू स्वरन सहज थाई एमनी जे सर्जन यात्रा ने अमना जे पड़ावो छे एक चोक्तस आपड़ने एक नवी दिशामा विचार करता प्रेरे एक सर्रियल कवीता थी आरंबी ने एक भारतिय मिठ ने केंदरों राखी ने जमने कवीतावनों व्याप साध्यों छे एवा आदरिनेशी सितांशु यश्रस्चंद्र महिता ने आवो अबड़े अथ्वडी वातों द्वारा शुब कामना उपाठ विया आप सव जानों छो के आज सर्जके संदरिय शाष्त्रा ने तुल्लात्मक साहित्यमा एमेनों अभियास करियों छे अने बब्बे पिएचडी नी पद्वी एक देश मा थी आने विजी विदेश मा थी और डॉक्टर न्यूटन पी स्टॉल्नेस्ट एना मार्क दर्शन मा आँ सर्जके नाट्याचारिय भरत अने फिल्सुप कांटनी परंपरामा कला सोरुपनों विभाव ए विशे विदेश मा अभियास करियों अने पीचडी नी पद्वी मिलवी तो प्राम प्रशाद बक्षी ना मार्क दर्शन एठल एमने रमणियतानों वाग विकल्प नामे जे आपनने मले छे पछी थी ए जगनाथ ना रमणियतानों विभाव आने कांटना स्वरुप विभाव विशे नों अभियास करी ने बीजी पीचडी नी पद्वी मिलवी सिब आज सर्जे के आयनों सको ना जे मेख बेत छे ने गुजराती मा तो उतारी यू पण एनी शाथे शेक्ष्पियर नों जे मेख बेत छे एनने बन्ने वच्चन नों तुल लात्माग अभ्यास्पन करी ओछे प्रारंबे मुंबईनी मिठिबाई कोलेज ना अध्यापक पछी महाराजासी आजे राव गायकवाड यूनिवर्सिटी ना प्रोफेसराने एड आने सवराष्ट उनिवर्सिटी ना कुलपती अने जे ओ आलमा गुजराती साहीत्य परिशद ना प्रमुग छे ए सर्जक ए सितां शुबाई येमनों आजे जन्मा दिवस येमनों प्रथम जे काविय संग्रा ओडिसेस नू अले सो सब इंडिविजियल अनकोंशेस्नेस व्यक्तिगत अचेत्ना जे छे क्या थी आरम भैली येमनी कविता यात्रा जटायू शुती अले ग्रीक मिठोलोजी थी भारती मिठोलोजी नी येमनी आ यात्रा व्यक्तिगत अचेत्ना थी सामुहिक अचेत्ना सुती विस्तर जे सामे ओडिसेस नू अले सुमा व्यक्तिगत अचेत्ना निवाद अती जटायू मा सामुहिक अचेत्ना निवाद करिवी छे कलेक्टिव अनकोंशेस्नेस जने कई शकाई संग्नानी अंदर ओग्णी सोने छोंतेर मां आ कावियो प्रगड थयू अने प्रथम दुरुष्टिए तो ए ए तमने आख्यान आपने मध्यकालींजी आख्यान शेली छे अने एना जे छन्द छे मात्रा मेल छन्द उमा ए एक आवियो आपने प्राप्त थत्तु लागियो पचिती एनी अंदर नो जे एक आधुनिक सूर आपने पकड़ायो ए सूरे आ कवी नेक उंचाय आपी पचिते मने वखार संगरपन आपियो ना वखार सरश्वती सन्मान थी पोखायो पड़ खारों जे आ सरश्वती सन्मान आपनी गुजराती पाशामा बे सर्जकों न अत्यार्श्वती मलियो जे पहला दर्शक आने बीजा आ दर्शक ने कुरुक्षेत्र आमनी नवलकता संदरवे मलियो तो अने आ सन्मान सवथी प्रतम हरिवंश्ड़ाई बच्चन ने मलियो तो याद रहे हैं आम तो आ सरशके सन्मानों घणा मिलगा चटाई उने तो साहित्यकादमी दिल्ली द्वारा जे दर्वर्शे मलतू सन्मान ए मलियो छे अने ए उपरांत मध्यप्रदेश अने कभीर सन्मान आप्यों ओरी साहिए एमा यहाँ गंगादर महेश पारितोशिक आप्यों महा नाष्ट्रे एमने कवी कुसुमा गरज पारितोशिक आप्यों कलकता नी बारतिय भाषा परिशदे पन एमने सनमान्या एम आ सर्जक नी सर्जन यात्रा अने एमनी जे पुरसकारों नी यात्रा छे ए विपुल मात्रा माँ जे पर मारे यहां जटा यू संद्रिबे थोड़ी वाद करवानी छे के आख्याने ना परंबरिगत सोरुप ने एक कई रीते जुदी रीते पुतिकी रीते मुकी आपे छे जे परावास्तों नो मार्ग आ कविये ओडिशिस नू अलेशुथी आरंब्योतों श्विकारियोतों ए अहियां एक मध्यकाली ना आख्यान शैली ने अनूसर है छे साथ खंडणी अंदर विभाजेत आ कावियो एमा एक तरप जंगल छे बिजी तरप पेलो जटायू छे आ जंगल तमने वधाने ख्याल छे जड संबेद नहील अने नियम ग्रस्त छे तो बिजी तरप जे जटायू छे एकाकी तो छे पन संबेद निशिल छे कलपना शिल छ अने उडवानी टेव वालो छे आ बेनू सन्निधी करण करीनी जे नाट्टेत मंगता सिद्ध करी छे शे यह आ काविय नी विशेषत आ छे शे तमे आज संग्रनू घेरो काविय जोशो तो एमने ओ छांदस अने एनी सामय जटायू जे चांदस छे चंद जे चे यह तपास तो पने एक जुदा अभ्यास नो विशे बनी शाके एम छे एम कई शे काई आपने तिया जे खंड कावियो कांत द्वारा आरंबाया अने कांते उचाई सिद्ध करी खंड काविय द्वारा ए उचाई नू नव रूप निजी नोखू रूप तमने आ जटायू पछी आने पछी विनोद जोशी ना शी खंडी मा मले बाहुक ने तो अरी वल बायाणी ए खंड काविय नू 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 तन वणांक कैने ओल खावियू आने त्यारे चिनू मोदी ये नमरता थे गितू के मना काविय ना मूल अथे तो आ काविय सर्जवानी प्रेना जटायू माथ अर्थोलोजी यती एनी सामे आ भारतिय पुराकल्पन तरफ नू अनिवारिय एवु आ सर्जवक नू खेचान आपने पन खेचेशे सेब। आधुनिक कवी आ भारतिय पुराकल्पन तरफ डढे ए गुजराती भाषा माटे एक अनिवारिय एवी घटना बनी अने मध्यका आलीन आख्यान शेली ए रचाहिलू आ कावियों मात्रा मलने कई रीते अनूसरे छे एपन एक जोवानों अभ्यास अई बनी रे तम्या कावियो माँ जुओ पहलीज पंक्ती जिये छे सिद्धोज विशेई प्रवेश अने एक परिचित भातावरन अपने रची आपे छे क नगर अयोध्या उत्रे ने दखन नगरी लंक अपने परिचित भातावरन मलेचे हा आ लंका अने अयोध्या राम अने रावन आपना चीत मा जागरू थे जाए पड़ विजी पंक्ती थी कवी जे निशान ताके छे जे उँचाई सिद्ध करे छे ए जोवाजेवू छे क्य वच्चे सद सद जोत विहोणों वन पत्रायू रंग नहीं सद नहीं असद एवू बन आधूनिक तानों आविर्भाव अहिया तमने देखाया आवे एक तरफ दवल दर्म जोती छे अपने आपने निते जनुमान करी एक तरफ उत्तरे सर्जके दिशान निर्देश करियो ऐक दर्रहव दवल दर्म जोती छे बिजी तरफ अधर्मनों रातों चोड जोती छे अपनना मनमा पयलों जे अघुड नगर ऐयो द्या दखन नगरी लंक निवाद करीती, दर्मनों जोति रातों चोड दुढ आपड़ा चितमा लंका ने रावन शरवळवाल आगे ताजो थाई। कवी सबांधा पुर्व कें दीशान उल्लेक नती करता अर दर्मनों जोती दक्षिन नो अने लंका नो अने दर्मनों जोती उतर नो एटले के अयोध्यानों छे वेवु बावक वाचक कल्पी ले छे आ बेनी वच्चे जे जे एक कवीने विशाईनों केंद्रस्थ मिंदू बनावो छे वननों लिलो अंधिकार आवाच छे शेप पीड़नारू तत्व आ छे अंधिकार छे अनी अजवाणाने जंक्या छे एने मानने पट्ट पछी अजवाणू ए दवल होय के राथू चोड़ अजवाणू चोई है छे दिवो घीनों छे के गासलेट नों प्रकाश आपे छे यह ना माटे ए तत्व ए वस्तु महत्वनू छे अने परेणा में एने एक कोई परवा न थी अले सत अने असत्ति पर यहुँ आ वन छे यह आपन नहीं प्रारम मलें छे अने त्या लिला अंधकार मा जे वन्य जिवोनी स्थिती छे तमें वा आजनों वर्तमान सामाजिक वर्तमान तमें निर्देशी शको आ लिलों अंधकार के पचिया वान आ बदामा वर्तमान स्थिती सामाजिक स्थिती नो निर्देश सहज ताथी पकड़ेशक आई छे अने यह ना ज वस्तीनो निर्देश करें छे शेब दिशावी हीन छे गतीवी हीन छे यांत्रीक छे एनी आ जीवने रिती जे क्रिया पदोनी हर्माणधी सुचवाई छे के चरे फरे रती करे गर्बने तरे अउतरे मरे अने पछी ए वन्य जिवना उल्लेखो आवे छे याद राजो ए वन् रांग रीच हंस वड़ी हर्ण साप खिसकोलां शुक पोपट ससलांग शियाल वरु मोर वागने होलां कैसी न थी कारण के आ बदा जे छे ए जेम कहे तेम सव करवा वाड़ा छे नाना नाना मर्ण भरिया छे सीही नी जेग्यां यहां जटायू एली दिव छे जो खर बिलाड म्रुग शुगाग शब देखाई तोन नमतो तो के पछी केवड गज केसरी शबना भोचन जमनारो सुखी एम कहीने कविये सीही ना विकल पे आ जटायू ने मुक्यों छे पहलो जे खंड छे से ए भुमी का रूप वनना वातावरण अने वास्तों ने मुक्य आ पे छे अने बीजा खंड मां सर्जा के वन्य जिवस्रुष्टी नी निस्क्रियता चिंदी बतावी छे अने आ बदा थी नोखो एवो जटायू बीजा खंड ना अंति प्रक्टे अचे एवा गीदोनी वच्चे एग गीद छे नाम जटायू अहिया जे एक शब्द छे एविशेश वाचक तो छे चे संख्या वाचक पन छे अर्थात मात्र एक जेवु प्राणी के जेने स्वमान गवरव छे अन्य तो स्वमान ने स्वभान्थी पन पर छे साइब तवे जूओ संत्रिव मने चे आज काव्यमा कि दरपण समझल होई तो ये नव कोई जुवे निज मूख बस तरस लागता अनुभवे पाणी पिधानू सूख आ ओई तोई कोई नो ये अंत्रप्रास्तो छेज पड़ पहली पंग्ती ना थोड़ा फेरफार साथे कवी छेले अन्ते थोड़क फेरफार करीने बिद एक पंग्ती मुगे चे पहली पंग्ती मा माइनर चेंज करें क्या उपर अयोद्या उत्तरे क्या दूर दखने लंक आ क्या द्वारा ये फेरफार करें क्या ये प्रष्ण भाचक न थी ये दूर्ता भाचक चेंज जे एकल ताने औने नी सहाई ताने पर नी देशे छे औने अंत माटे नी भूमिका तियार करे छे आपने अंत जोशु त्यारे आमने फरित या पंक्ती ने फरिती समरी शुँ अवे त्री जोखंत में जुओ आ जटायूनी बव उडवानी टेवने अने येनी मातानी चिंताने अईया दर्शावी छे जीनी आख छे शे बापंखी नी पड़ पली पांख छे ने सत्पत करती पांख नो संद्रव छे पहला तो कभी अमले ये तो आमतो बिजू कई नहीं अने पछी मुके छे पढ़ने बव उडवानी टेव आ चिंता जनक टेव छे अने ए टेव बतावी ने पछी सर्जक्ता ज्याक स्फुलिंगो आपणने ए त्रिजा खंड मा देखाई छे ए होफाले एकलता के गोल गोल मुझावो आवा अरूढ ए भावकल्पनो थी ए आथवा उचे उड़े जटायू तो वासवा ठेके वन के पछी आथवा थी वेतवा नी गती तमें जुओ तिवुरता नो आ लेका मातापीता नी शर्त छे के वनना वासी वनना छेडा पार देखना मत इंदी प्रयोग आवे छे वारा मित्र राजेश पंडिया इम के छे के इंदी प्रयोग मा जातक कथा नो प्रभाव छे प्रपच्छी तमें आगल वदो पांच मों खंड सर्जक नी निजी सर्जकता कै रीते खीले विख्षे चे एक लांबो समय पट पच्छी एक प्रवड जटायू एक समय नो निर्देश सुच्वे औने खाली खम जनाता वन आप विशा तो चटायू कोईक असावज पड़े होवाना केडा पकड़े औने वनना छेडा नी पले पार पहुँचे त्या एने जे खाली पानी डीक लागी छे एक डीक चटा खंड मा केउ परिणा निपजावे छे कि जे सर्जक प्रारंबे नगर अयोध्या उत्रे ने दक्षिन नगरी लंक लगता ता एनू सायूज्य अहां तमने छट्ठा खंड मा अनुभवातु जोवा मले अने ए खंड नी पछिनी पंक्ती मा चर्णोंनो वितक्रम बढ़लाई छे वितक्रम थाई ए सुचक छे तमने जोओ दह मुह भुवन भयंकर त्रीभुवन सुंदर्शाम याद रहे कि आ पेला चार चार वार अयोध्यानों उल्लेक पेला थयोच्या अया अयोध्याने इपड़ पेला दह मुह भुवन भयंकर आवियो छे रावन पेलों आवियो छे रावन ने आगल की रहे राम ने पाच्छल की रहे चे सत्य अने परम्तत्व पर्थिज्रे शद्धा सर्ती जाई चे देनों तो क्याक निल्देश नथीने ए वात अने लोकमान्यता आम तो ए द्वारा सर्चक ने लोकमान्यता मुक्वी छे अने परिणामेज दह मुह भुवन भयंकर आवि तढ़ भाशानों शब्द मुक्यों अने एनी सामें तत्सम बानीनों शाम सुन्दर शब्द सुच्वी दीतों एक भाजू मध्यकालीन कावियों नू सुमर्ण थाई जे लोकमानस नू करण के रावन नों परिचाई लोकमानस मां बर्चट अने खरबडी भाशा मां आपो होई तेक लोक बोली मां आप्यों च अने चाई तत्सम बानी मां करावियों चाई साप सुफरी भासा मां अले एक पंक्ती मां भाशाना बेश्तर जे सचवाई आचे ये पर नौन पातर चे अले सर्जक पछी थी लोक ख्यालने दर्शाव्या बाद जे रिते सर्जकता दर्शाव्या खिल्वेचे ए जवा जे जटकर जटकर रागवा अवे मने मौन नो केफ चड़े जो सुन्दर तातो दूर्र रागवने रागवा आशब्द जे ये आवियो जे अने मौन नो केफ आ सर्जकता ने चींदे जे चठा खंड मां चार पंक्ती मां रामयन प्रसंग नो इजे रावन अने जटायूना मात्र चार पंक्ती मां अने त्या तमें स्पष्ट पने पकड़ी शको के दोहराना जी चरणों छे खोडंग आई चे शतिश्व्यासे नंद्यू छे के भाई युद मां बलबला नीमों तुटता होए त्या इन दोहराना चरण न तुटे तो जाश्चरिया अले आज दोहर युद अने अन्तमा सातमा खंड मां पर प्रतम पेलो दखन वालो आवे दखन वालो दूर अलो हे तुम उत्तर वाला आओ पर उत्तर वालो तो समय नो स्वामी जे ये वनेचर मत्यने मददे नथी जाओ तो चटानने कहीं कहवू छे सांबलवा नहीं है जाणे के फुर्षत न थी अने आथी जे एक वेदक प्रश्टा चटायूना मुखे कवी मुखे छे क्या केडा विनाना वन थी केटलू छेटू हशे अयोध्या छेब आवाज आसर जाख मुखी अने मानव जाती नो प्रश्ट मुखी आपए छे अले जटायू अई समस्त मानव जाती नो प्रती निती बन्यों छे करणके जे समझदार छे एने समझू वन वच्चे रिबाई रिबाई ने राह जोता जोता मरवानू छे अने नकार साथे जटायू पछिप्राण ते छोड़े छे नथी दशानन उत्तर अने उत्तर मान नथी राम आवात करवी जे अन्ते पण साहिप दशानन प्रत्थम छे राम नो ज नहीं दशानन नो पण छेद उडे छे एटले अवे फरिथी आपनने प्रारंब याद आवे कि सद सद विहोणू वन सद अने असोत वगर्नू जे वन छे एस आर्थर ठाई जे सामोहिक चेतना नी जे वात अती एनो जाने के विजयी ठता होई एवो आपने सत्तत लागे छे आ सर्जग्ये एक जग्याई नोंधित्यूं कि दूख है पन जिंदगी ने पूरे पूरी रिते जीवानू साधन छे दूख होवा छता एना प्रतिकार्मा एक कावियानू आ प्रेरक बढ़ छे आम सिताउंशू यशिष्च चंद्राए एक जग्याई आवात नोंधि छे अने ए वात समग्र काविया माथी पशार्थता आपने पर लागे छे तो आवा समर्थ पद्यस्वामी अन एटलाज समर्थ गद्यस्वामी आदर्णिया सिताउ खुब शुबाएने जन्मत दिन में खुब खुब शुब कामन हो आपार